नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Bombay High Court से Nawab Malik को बड़ा झटका लगा है। Nawab Malik जो लगातार Sameer wankhede पर तमाम डॉक्यूमेंट शेयर करते हुए तमाम झूठे आरोप लगा रहे थे, अब उन आरोपों की पोल खुल चुकी है और इस कानूनी लड़ाई में Nawab Malik की हार पक्की मानी जा रही है। आपको बता दें, Nawab Malik जो कि एनसीपी के नेता हैं, उन्होंने दरअसल Sameer wankhede पर आरोप लगाते हुए उनका जन्म प्रमाण पत्र जारी करते हुए ये कहा था कि Sameer wankhede दरअसल मुसलमान हैं और इस पूरे मामले को लेकर अब Bombay High Court में सुनवाई हुई है। आपको बता दें, जो आरोप Nawab Malik की ओर से लगाए गए थे उसके बाद उनके पिता यानी Sameer wankhede के पिता Dhyandev Wankhede ने Bombay High Court का रुख किया और एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का मानहानि का मुकदमा Nawab Malik पर दर्ज किया और साफ तौर पर यह मांग की गई कि ये आरोप जो हैं ये झूठे हैं, बेबुनियाद है, इस पर सुनवाई होनी चाहिए, इस पर केस Nawab Malik पर हो। और आज Bombay High Court में एक लंबी बहस इस पूरे मामले पर चली, जहां एक तरफ Sameer wankhede के वकील अरशद शेख ने तमाम दलीलें कोर्ट में रखी Sameer wankhede के पक्ष में, तो वहीं दूसरी तरफ अतुल दामले जो कि Nawab Malik का बचाव करते कोर्ट में नजर आए। लेकिन आपको बता दें, इस पूरी सुनवाई के दौरान कोर्ट में इसी बात को लेकर बहस हुई कि जो डॉक्यूमेंट Nawab Malik की ओर से सोशल मीडिया में जारी किए गए हैं, जिसमें ये दावा किया गया है कि Sameer wankhede मुस्लिम थे और नौकरी में आरक्षण पाने के लिए वो दलित बने हैं, इसको लेकर ही ये पूरी बहस छिड़ी। लेकिन वो ये प्रूफ नहीं कर पाए कि दरअसल Sameer wankhede मुस्लिम थे, यानी दस्तावेजों में गड़बड़ी की गई है। ये साफ तौर पर कोर्ट में सामने आया। और हालांकि आपको बता दें, Nawab Malik के वकील जो हैं अतुल दामले, उनकी ओर से ये कहा गया कि ये जो डॉक्यूमेंट है उन्हें बीएमसी से मिला है, यानी बीएमसी पर कहीं ना कहीं पूरा आरोप मढ़ने की कोशिश की गई। आपको बता दें, कोर्ट ने भी इस पूरे सुनवाई के दौरान कई सख्त टिप्पणियां की, Nawab Malik को कड़ी फटकार लगाई। उन्होंने पूछा कि दरअसल जो जन्म प्रमाण पत्र उनकी तरफ से जारी किया गया है, जिसको लेकर वो Sameer wankhede और उनके परिवार को बदनाम कर रहे हैं, दरअसल कोर्ट ने ये सवाल किया कि समीर और मुसलमान की लिखावट उस जन्म प्रमाण पत्र में अलग क्यों है। यानी साफ तौर पर जो बात Sameer wankhede का परिवार शुरू से कह रहा है कि इस जन्म प्रमाण पत्र में दरअसल इसे एडिट किया गया है, इसमें बदलाव किए गए हैं और कहीं ना कहीं आज पूरी सुनवाई के दौरान जो बहस इन डॉक्यूमेंट पर हुई है उसमें ये सिद्ध हो गया है कि ये डॉक्यूमेंट में गड़बड़ी की गई है, Nawab Malik ने सत्ता का गलत इस्तेमाल किया है Sameer wankhede जैसे ईमानदार ऑफिसर पर सवाल उठाने के लिए इस तरीके से उनके जो जन्म प्रमाण पत्र हैं, उनके जो कास्ट सर्टिफिकेट हैं, उसमें ये बड़ी गड़बड़ियां की गई हैं। हालांकि इस पूरे मामले की सुनवाई आज पूरी नहीं हो पाई। फिलहाल फैसला जो है कोर्ट ने इस पूरे मामले पर सुरक्षित रख लिया है, लेकिन जिस तरीके की दलीलें आज कोर्ट में रखी गई, साफ तौर पर Sameer wankhede का परिवार शुरू से ये लगातार अपील कर रहा था कि Nawab Malik जो आरोप सोशल मीडिया के जरिए, जो आरोप मीडिया के जरिए और तमाम इंटरव्यूज के जरिए उनके परिवार पर लगा रहे हैं, Sameer wankhede पर लगा रहे हैं, बेहतर होगा कि वो कोर्ट जाएं और वहां सबूत पेश करें, वहां वो कानूनी लड़ाई में हिस्सेदार बने। ये लगातार उनके परिवार की ओर से कहा जा रहा था। और अब जब मानहानि का ये केस Nawab Malik पर दर्ज किया गया है, ये पूरी सुनवाई कोर्ट में चली है, तो आपको बता दें कोर्ट में Nawab Malik और uddhav thackeray सरकार पूरी तरीके से बेनकाब हो चुकी है कि किस तरीके से एक ईमानदार ऑफिसर को सिर्फ इसलिए उसके निजी दस्तावेज खंगाले गए, उन्हें एडिट किया गया, ये फर्जीवाड़ा किया गया। एनसीबी की इस पूरी जांच को प्रभावित किया, कर सकें, जो वो ड्रग माफियाओं पर नकेल कसने के लिए जांच कर रहे हैं, जो आर्यन खान, शाहरुख खान के बेटे पर कानूनी कार्रवाई करने के लिए नकेल कस रहे हैं। तो इस वजह से Nawab Malik ने यह तमाम हथकंडा अपनाया है। लेकिन Nawab Malik के जो वकील थे दामले, उनकी ओर से पूरा आरोप जो है वो बीएमसी पर मढ़ने की कोशिश की गई कि दरअसल बीएमसी से ये दस्तावेज जो है ये उन्हें मिले हैं। इतना ही नहीं, जिसको लेकर सबसे ज्यादा सियासी बवाल भी Maharashtra में हुआ, यानी Sameer wankhede के पिता का नाम दाऊद वानखेड़े, जो बार-बार Nawab Malik की ओर से कहा जा रहा है और लगातार वो Sameer wankhede के पिता का नाम दाऊद वानखेड़े करार दे रहे हैं। समीर दाऊद वानखेड़े ये बार-बार Nawab Malik की ओर से बोला गया है। जब इस पर कोर्ट ने उनसे जवाब मांगा तो Nawab Malik के दामाद की ओर से ये कहा गया कि दरअसल जो सोशल मीडिया पर प्रोफाइल पिक्चर है उसमें वानखेड़े के पिता को दाऊद दिखाया गया है, यानी उन्होंने दाऊद लिखा हुआ है, ये वहां दलील दी गई। लेकिन यहां सवाल ये है कि आखिर सोशल मीडिया पर आ, किसी का नाम क्या लिखा है, इससे ये कैसे सिद्ध हो जाता है कि वो मुसलमान है, वो हिंदू है। सोशल मीडिया फिर चाहे वो Twitter हो, Facebook हो या कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट हो, वहां कोई भी शख्स किसी भी नाम से प्रोफाइल बना सकता है। इससे ये सिद्ध नहीं होता है कि दरअसल वो मुसलमान है या हिंदू है। तो ऐसे में Nawab Malik आखिर के किस तरीके के हथकंडे अब पूरे मामले से बचने के लिए अपना रहे हैं। निकाहनामा और जन्म प्रमाण पत्र को लेकर भी कोर्ट में जो दलील है वो Nawab Malik के जो वकील हैं उनकी तरफ से दी गई। उन्होंने कहा कि निकाहनामा और जन्म प्रमाण पत्र में जो वादी का नाम है वो दाऊद है और हमने उचित सावधानी इस पूरे मामले में बरती है। हमने सब कुछ देखने के बाद ही ये आरोप लगाए हैं। लेकिन आपको बता दें, निकाहनामा में वो जो डी है Dhyandev Wankhede, दरअसल ज्ञानदेव वानखेड़े Sameer Wankhede के पिता का नाम है और मराठी में ज्ञानदेव को ध्यानदेव कहा जाता है। तो ऐसे में समीर डी वानखेड़े जो है वो हर एक डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है, जिसे Nawab Malik अपने ही तरीके से इस पूरी कहानी को मोड़ रहे हैं। तो ये तमाम बड़े खुलासे आज कोर्ट में हुए हैं। जस्टिस माधव जामदार के सामने ये पूरे मामले की सुनवाई हुई है, जिन्होंने कई सवाल इस पूरे मामले को लेकर उठाए और जानने की पूरी कोशिश की कि आखिर किस तरीके से ये आरोप लगाए जा रहे हैं। क्योंकि जो Nawab Malik पर मानहानि का केस Sameer Wankhede के पिता Dhyandev Wankhede ने दाखिल किया था, उसमें यही मांग की गई थी कि Nawab Malik Sameer Wankhede और उसके पूरे परिवार को बदनाम कर रहे हैं, उनके कैरेक्टर पर सवाल उठाकर वो लगातार परिवार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे में अपील कोर्ट से ये की गई है कि दरअसल तमाम जो सोशल मीडिया पर Nawab Malik ने पोस्ट किए हैं, तमाम जो डॉक्यूमेंट शेयर किए हैं वो हटाए जाएं, तमाम बयान उनके हटाए जाएं, ये मांग उनकी तरफ से की गई थी। हालांकि Sameer Wankhede के परिवार की ओर से तमाम जो असली दस्तावेज हैं वो बार-बार दिखाए गए हैं, फिर चाहे उनका जाति प्रमाण पत्र हो या तमाम दूसरे डॉक्यूमेंट हो। हालांकि ये जरूर कोर्ट में उनकी वकील की ओर से कहा गया कि Sameer Wankhede के पास कोई जन्म प्रमाण पत्र नहीं, लेकिन आपको बता दें Sameer Wankhede उनके परिवार की ओर से जो वकील कोर्ट में पेश हुए उनकी तरफ से तमाम जो दस्तावेज थे उनकी पूरी लिस्ट कोर्ट में जमा की गई, जिसमें उनका जाति प्रमाण पत्र भी शामिल है। वो महाड़ जाति से आते हैं, वो दलित हैं। इसके अलावा Aadhaar card, PAN card, Dhyandev Wankhede की पत्नी का हलफनामा, जिसमें वो ये कह रही हैं कि वह शादी के बाद हिंदू धर्म में परिवर्तित हो रही हैं। तमाम जो डॉक्यूमेंट थे वो कोर्ट में पेश हुए। तो करारी हार कहीं ना कहीं Nawab Malik की अब कोर्ट में हो चुकी है, बचने के तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। और जिस कानूनी लड़ाई का जिक्र बार-बार किया जा रहा था, चाहे फिर वो अनुसूचित जाति आयोग के उपाध्यक्ष हों, उनकी तरफ से भी ये कहा गया कि अगर Nawab Malik के पास सबूत है, अगर Nawab Malik सोशल मीडिया में आकर अगर ट्विटर और तमाम मीडिया चैनलों के माध्यम से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तमाम आरोप लगा रहे हैं, अगर वो इतने ही अपने बात के पक्के हैं, अगर उतने ही पक्के उनके सबूत हैं, तो फिर वो अदालत में जाएं, उसका दरवाजा खटखटाएं, वहां कानूनी लड़ाई लड़े। और यही वजह थी कि Nawab Malik दरअसल अदालत जाने के बजाय, कोर्ट जाने के बजाय सोशल मीडिया के जरिए Nawab Malik Sameer Wankhede और उनके परिवार को घेर रहे थे। लेकिन फिलहाल पूरे मामले पर फैसला सुरक्षित रखा गया है। अभी इस पूरे मामले में कोर्ट आगे क्या फैसला सुनाएगी ये देखना होगा। लेकिन फिलहाल Nawab Malik की मुश्किलें बढ़ चुकी हैं और Sameer Wankhede जैसे ईमानदार ऑफिसर जिन पर लगातार Nawab Malik सवाल उठा रहे थे, उनकी एक बड़ी जीत कोर्ट में कह सकते हैं हुई है। जिस तरीके से तमाम Nawab Malik को लेकर ये खुलासे हो चुके हैं कि ये फर्जीवाड़ा Nawab Malik की ओर से किया गया है और अगर ये पूरी तरीके से सिद्ध हो जाता है तो आने वाले वक्त में Nawab Malik पर कड़ी कार्रवाई हो सकती है। हो सकता है कि उन्हें जेल जाना पड़े, क्योंकि SC/ST Act के तहत भी उन पर कई केस दर्ज किए गए हैं। तो ये कानूनी लड़ाई अब Nawab Malik पर बेहद भारी पड़ने वाली है और बार-बार Sameer wankhede के परिवार की ओर से ये कहा गया है कि Nawab Malik ये झूठे आरोप लगा रहे हैं और वो मरते दम तक अपनी ये लड़ाई जारी रखेंगे और एक दिन सच सबके सामने आएगा और कहीं ना कहीं इस पूरी कानूनी लड़ाई में अब ईमानदार ऑफिसर Sameer wankhede का सच सामने आ रहा है कि किस तरीके से Nawab Malik ने सत्ता का गलत इस्तेमाल किया है और ये पेपर्स में फर्जीवाड़ा किया गया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।